इस वीडियो में हम एक एग्जाम्पल प्रॉब्लम देखने वाले हैं जो कि एक्सेलरेशन से रिलेटेड है। तो आइए सवाल देखते हैं। सवाल में हमें दिया हुआ है एक एरोप्लेन जो कि टेक ऑफ करने वाला है और इसकी टेक ऑफ वेलोसिटी दी हुई है हमें। Take off velocity is equal to 180 kilometre kilometre per hour. और ये भी दिया हुआ है कि इस प्लेन की एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन वो है one metre per second square, one metre per second square. और इसको बोलने का एक और तरीका क्या था? वो था एक मीटर पर सेकेंड प्रति सेकेंड, मतलब कि वेलोसिटी में जो बढ़ोतरी या घटाव आएगा वो होगा प्रति सेकेंड में एक मीटर पर सेकेंड का। और हमसे पूछा यह जा रहा है कि टेक ऑफ में प्लेन को कितना समय लगा या फिर कितने देर तक टेक ऑफ लास्ट किया। How long did the take off last, how long did the take off last. तो आइए सबसे पहले तो हम टेक ऑफ का प्रोसेस समझ लेते हैं कि टेक ऑफ होता क्या है। तो देखिए, जो एरोप्लेन है वो रनवे पे एक छोर से चलना चालू करेगी और वहां से अपनी वेलोसिटी बढ़ाती जाएगी, बढ़ाती जाएगी, बढ़ाती जाएगी, जब तक कि वो टेक ऑफ वेलोसिटी अचीव नहीं कर लेती, हासिल नहीं कर लेती, और फिर इस वेलोसिटी पे वो ज़मीन छोड़ देगी और उड़ जाएगी। तो इससे हमें ये पता चलता है कि एरोप्लेन की इनिशियल वेलोसिटी थी ज़ीरो मीटर पर सेकेंड और फाइनल वेलोसिटी थी जो टेक ऑफ की वेलोसिटी है 180 किलोमीटर पर आवर। और क्योंकि वेलोसिटी बदल रही थी तो जाहिर सी बात है कि इसमें एक्सेलरेशन होगा, और ये दिया हुआ है कि एक्सेलरेशन है एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि वेलोसिटी और एक्सेलरेशन ये दोनों वेक्टर क्वांटिटी हैं, बट यहाँ तो हमने डायरेक्शन लिखा ही नहीं, वेक्टर क्वांटिटी में तो डायरेक्शन होता है ना। तो यहाँ मान लीजिए कि जो डायरेक्शन है वो रनवे की डायरेक्शन में ही है, वेलोसिटी का डायरेक्शन भी रनवे की डायरेक्शन में है और एक्सेलरेशन का डायरेक्शन भी रनवे के ही डायरेक्शन में है, क्योंकि वेलोसिटी जो है वो बढ़ती ही जा रही है, इसलिए एक्सेलरेशन को वेलोसिटी के डायरेक्शन में ही होना पड़ेगा। तो आइए सवाल को सॉल्व करते हैं। लेकिन उसके पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखने वाली बात यह है कि वेलोसिटी का यूनिट है किलोमीटर पर आवर और एक्सेलरेशन का यूनिट दिया हुआ है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ पे समय का जो यूनिट है वो है आवर और सेकेंड, और यहाँ पे डिस्टेंस का जो यूनिट है वो है किलोमीटर और यहाँ पे मीटर। इन दोनों को तो हम साथ में सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो किसी एक का यूनिट बदलना पड़ेगा दूसरे के यूनिट में। तो ये सबसे पहले वेलोसिटी को किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करते हैं। तो वेलोसिटी दी हुई है 180 किलोमीटर पर आवर। अब क्योंकि किलोमीटर है न्यूमरेटर में, तो मैं सबसे पहले लिखूंगा एक किलोमीटर डिनोमिनेटर में, और एक किलोमीटर में होते हैं कितने मीटर? 1000 मीटर। और ये मैंने ऐसा इसलिए किया है ताकि किलोमीटर से किलोमीटर कट जाए, और फिर सिमिलरली इसी तरह से हम आर को भी चेंज कर लेंगे।
आर को हम ऊपर में लिखेंगे क्योंकि आर लिखा हुआ है डिनोमिनेटर में, और वन आवर में होते हैं कितने सेकेंड? थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स। और यहाँ से आर से आर कट गया। अब आइए इसे सॉल्व करते हैं। एक दो ज़ीरो, एक दो ज़ीरो, एटीन टेन ज़ा वन एटी, एटीन टू ज़ा थर्टी सिक्स। फिर ये टू जो है इस टेन को काट देगा पाँच बार, तो हमारे पास बचा फाइव इंटू टेन फिफ्टी, और यूनिट बचा है हमारे पास बस एक मीटर का और एक सेकंड का। यूनिट बचा है हमारे पास मीटर पर सेकंड। तो आ गई हमारी velocity. Velocity is 50 metre per second. अब देखिए, अब हमें दिया हुआ था कि एक्सेलरेशन है एक मीटर पर सेकंड प्रति सेकंड, मतलब कि वेलोसिटी बढ़ रही है हर सेकंड एक मीटर पर सेकंड से। और प्लेन ने किस वेलोसिटी से चालू की, तो इनिशियल वेलोसिटी थी ज़ीरो मीटर पर सेकंड, और हर सेकंड इसकी वेलोसिटी बढ़ती गई एक से, एक मीटर पर सेकंड से बढ़ती जाएगी हर एक सेकंड में, क्योंकि एक्सेलरेशन ही ऐसा है। तो ये बताइए एक सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? वो होगी वन मीटर पर सेकंड। दो सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? One plus one, that is two metre per second. तीन सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? प्लस वन कर देंगे फिर से, और आ जाएगा वो थ्री मीटर पर सेकंड। वैसे ही चार सेकंड बाद इसकी वेलोसिटी होगी चार मीटर पर सेकंड। तो पचास मीटर पर सेकंड पहुँचने में कितना समय लगेगा इस प्लेन को? लगेगा पचास सेकेंड। तो ये हो गया हमारा take off का टाइम। अब ये तो हमने दिमाग से निकाल लिया। आइए एक बार ये भी देख लेते हैं कि फॉर्मूले से क्या आता है या फिर डेफिनेशन से क्या आता है। तो एक्सेलरेशन की डेफिनेशन क्या थी? Acceleration is equal to change in velocity, change in velocity by time. और आ, हमें निकालना है टाइम, हमें दिया हुआ है एक्सेलरेशन और चेंज इन वेलोसिटी। तो क्या करते हैं, टाइम को एक जगह कर लेते हैं और बाकी सारी चीज़ें एक जगह कर लेते हैं। तो ये दोनों साइड हम टाइम से मल्टीप्लाई करते हैं। दोनों साइड टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये टाइम से टाइम कट गया, और फिर यहाँ पे आ गया हमारे पास t into acceleration ए। तो यहाँ से एक्सेलरेशन को हटा लेते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे ए से डिवाइड कर देंगे, यहाँ भी ए से डिवाइड कर देंगे, फिर ये, ये कट गया और हमारे पास बचा t is equal to change in velocity, यानी कि v final minus v initial divided by acceleration, जो कि ए। अब आइए सबकी वैल्यूज पुट करते हैं। फाइनल वेलोसिटी है take off velocity, जो कि हमने यहाँ पे निकाली है 50 मीटर पर सेकेंड। तो ये से यहाँ पे डालते हैं 50 metre per second minus initial velocity क्या थी, तो स्टार्टिंग में प्लेन जो है वो रेस्ट पे था, रेस्ट पे था तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी होगी 0 मीटर पर सेकेंड। और फिर एक्सेलरेशन की वैल्यू हमें दी हुई है one metre per second square, one metre per second square. तो इसे हम सॉल्व करेंगे तो आएगा 50 metre per second divided by divided by one मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो इसे अगर हम न्यूमिनेटर में ले जाएँगे तो लिखेंगे सेकेंड स्क्वायर बाई मीटर। तो यहाँ मीटर से मीटर कट जाएगा और एक सेकेंड से एक सेकेंड यहाँ पे कट जाएगा और हमारे पास बचेगा finally time is equal to 50 second. और ये देखिए, ये जवाब बिल्कुल ही सही आया पिछले बार की तरह। तो हमारे प्लेन को लगता है एक मिनट से थोड़ा सा कम समय, 50 सेकेंड लगता है प्लेन को रेस्ट से टेक ऑफ स्पीड अचीव करने में, टेक ऑफ स्पीड हासिल करने में।